मेरी पिछली वीडियो को कमेंट बॉक्स में मुझसे भर भर के एक क्वेश्चन पूछा गया कि भाई मुझे कोई ऐसा तरीका बताओ जिससे कि हम whatsapp में अपने online status को हाइड कर सकें। हम whatsapp में अपने लास्ट सीन को तो हाइड कर लेते हैं, लेकिन जो हमारा online status है वो शो होता रहता है और लोगों को पता चल जाता है कि हम कितने समय ऑनलाइन आते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि अब आप अपने whatsapp में online status को हाइड कर सकते हैं। कोई भी आपका online status नहीं देख पाएगा, किसी को भी आपका online status शो नहीं होगा। अब आप अपना online status hide कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको बता देता हूं। तो यहाँ से सबसे पहले अपने whatsapp को ओपन कर लेते हैं। Then इसके बाद आपको यहाँ पर थ्री डॉट दिखाई दे रहे हैं, इस पर क्लिक करके यहाँ पर सेटिंग वाले ऑप्शन पे चले जाते हैं। अब यहाँ पर सबसे ऊपर अकाउंट का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर सबसे ऊपर प्राइवेसी का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ पर सबसे ऊपर आपको लास्ट सीन हाइड करने का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपने चले जाना है। यहीं पर online status hide करने का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको लिखा हुआ आएगा who can see I am online, और आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिए जाएंगे। फर्स्ट ऑप्शन है एवरीवन का, जिससे कि आप सभी को अपना online status शो करा सकते हैं, और सेकंड ऑप्शन है सेम एज लास्ट सीन, यानी कि जिसको आप अपना लास्ट सीन शेयर कर रहे हैं, जिसको आपका लास्ट सीन दिखाई दे रहा है, सिर्फ उसी को आपका online status भी शो होगा। तो ये जो फीचर है ये अभी सिर्फ iOS के बीटा वर्जन में रोल आउट हुआ है, ये अभी नॉर्मल whatsapp यूजर के लिए नहीं आया है। जल्दी इसे नॉर्मल whatsapp यूजर के लिए भी रोल आउट करना स्टार्ट कर दिया जाएगा। अभी दोस्तों काफ़ी सारी YouTube video में आपको बताया जाता है कि आप जीबी whatsapp का यूज कर लीजिए, योयो whatsapp का यूज कर लीजिए अपने whatsapp online status को हाइड करने के लिए। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जितने भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है, ये जो आपकी प्राइवेसी है इसको वॉलेट कर देते हैं। तो आप किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का अपने ऑनलाइन whatsapp स्टेटस को हाइड करने के लिए मत यूज कीजिए। मिलते हैं ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।